Welcome to all on my YouTube channel learning with me. So आज जो हम एक नया चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं जो आपका थ्योरीज ऑफ लर्निंग, जिसमें आज हम डिस्कस करेंगे Thorndike theory of learning. बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है ये hptet के लिए। सो, इसीलिए जो स्टूडेंट hptet 2020 की preparstion कर रहे हैं, प्लीज़ मेरे इस चैप्टर की ऑल वीडियोस को वॉच करें, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है hptet के लिए। क्योंकि लर्निंग से जो क्वेश्चन है hptet में हर साल दो या तीन क्वेश्चन जो है वो आपको देखने को मिलेंगे। सो प्लीज़ ज़रूर वॉच कीजिएगा और चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को। सो फर्स्टली लर्निंग की थ्योरी स्टार्ट करने जा रहे हैं। सो व्हाट इज़ लर्निंग ये भी पता होना चाहिए। तो लर्निंग क्या है? Learning is a process of acquiring new understanding, knowledge, behaviour, skill, value, attitude and preference. तो लर्निंग एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें हम लोग नई अंडरस्टैंडिंग सीखते हैं, बिहेवियर सीखते हैं, स्किल सीखते हैं, वैल्यूज़ को सीखते हैं, वो है आपकी क्या? लर्निंग। लर्निंग को जो है वो आपके हिंदी में अधिगम कहा जाता है। देखिए अगर हम साइकोलॉजिस्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से तो learning is a relatively permanent change in a behaviour as a result of experience. तो हमारे एक्सपीरियंस के साथ जो हमारे बिहेवियर में एक परमानेंट चेंज आता है उसको क्या कहते हैं आपके? लर्निंग कहते हैं। इसके अतिरिक्त जो आपके साइकोलॉजिस्ट हैं वो ये मानते हैं कि जो आपकी लर्निंग होती है वो डिपेंड करती है आपकी स्टिमुलस पे, जिसको हिंदी में उद्दीपक कहा जाता है। जैसे हमें स्टिमुलस मिलेगा उसी के अगेंस्ट हम लोग रिस्पॉन्ड करेंगे और रिस्पॉन्स से ही हमारी जो है वो आपकी लर्निंग आती है। चलिए इसको डिटेल में जो आपकी थॉर्नडाइक की थ्योरी में हम आगे डिस्कस करेंगे। आगे देखते हैं। तो आगे जो आपकी थॉर्नडाइक है उनके एक जनरल से इंट्रोडक्शन है। थॉर्नडाइक जो है वो आपके एडवर्ड थॉर्नडाइक इनका कंप्लीट नेम था और काफ़ी ज़्यादा कंट्रीब्यूशन रही है इनकी साइकोलॉजी में। वॉटसन की तरह। वॉटसन कौन है? जो आपके फादर है बिहेवियरिज्म के, और थॉर्नडाइक भी एक बिहेवियरिस्ट है। बिहेवियरिस्ट कौन होते हैं? जो ये मानते हैं कि बच्चा जो है वो अपने मतलब जो भी अपने बिहेवियर को बनाएगा वो किससे बनाएगा, एक्सटर्नल एनवायरनमेंट्स पे डिपेंड करेगा, है ना। पहले हमने जो है वो आपकी जीन पियाजे को पढ़ा। जीन पियाजे क्या कहते थे कि बच्चा अपने नॉलेज को एक्टिवली कंस्ट्रक्ट करेगा, हमें उसे किसी भी प्रकार की रीइंफोर्समेंट, इंस्ट्रक्शंस या फिर कंडीशनिंग देने की ज़रूरत जो है वो नहीं है। देन उसके बाद हमने पढ़ा Lev vygostky को, जो एक सोशल कंस्ट्रक्टिविस्ट थे। उन्होंने क्या कहा कि बच्चा जो अपनी सोसाइटी के साथ इंटरेक्ट करके अपने नॉलेज को खुद कंस्ट्रक्ट करेगा, ठीक है, ये कहते थे आपके Lev vygostky। बात करते हैं बिहेवियरिस्ट की। बिहेवियरिस्ट में हम लोग पढ़ेंगे थॉर्नडाइक, स्किनर, पैवलोव, वॉटसन। तो बिहेवियरिस्ट क्या मानते हैं कि जिस तरीके का हम एक्सटर्नल एनवायरनमेंट बच्चे को प्रोवाइड कर रहे हैं उसी तरीके का बिहेवियर जो है वो बच्चा फ्यूचर में करता है, है ना। इनके लिए जो है वो उनकी जीन्स वगैरह इंपॉर्टेंस नहीं रखते हैं।
फॉर एग्जाम्पल कि अगर एक बच्चा इंटेलिजेंट होगा वो डिपेंड किस पे करेगा, जो एक्सटर्नल एनवायरनमेंट हम उसको प्रोवाइड कर रहे हैं इस पे डिपेंड करेगा बिहेवियरिस्ट के अकॉर्डिंगली, ठीक है। तो ये जो है वो जीन्स को उस बच्चे की कोई भी इंपॉर्टेंट नहीं दे रहे हैं, मतलब इनके अकॉर्डिंगली अगर हम बच्चे को इंटेलिजेंट बनाना चाहते हैं तो हमें उसी, उसे इसी, उसी प्रकार की जो है वो इन्वायरमेंट प्रोवाइड करना चाहिए, उसी प्रकार की कंडीशनिंग उसको शुरू से देनी चाहिए ताकि बच्चा फ्यूचर में जो है वो आपका इंटेलिजेंट बने, है ना। ये कहते हैं बिहेवियरिस्ट। तो ये जो है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो है बच्चे किसी पर्सन के जीन्स को जो है वो नहीं देते थे। थॉर्नडाइक फर्स्ट थे जिन्होंने आपके रीइंफोर्समेंट के कंसेप्ट को इंट्रोड्यूस किया था, और थॉर्नडाइक जो है वो पहले ऐसे थे जिन्होंने आपके साइकोलॉजिकल प्रिंसिपल को यूज़ किया था किसमें, लर्निंग फील्ड में, ठीक है। तो जो आपके थॉर्नडाइक थे वो एक अमेरिकन साइकोलॉजिस्ट थे और फादर थे आपके किसके, एजुकेशन साइकोलॉजी के। तो जो आपकी थॉर्नडाइक की थ्योरी आज हम डिस्कस करेंगे, इस थ्योरी को बहुत से नामों से जाना जाता है, जैसे Thorndike connectionism, Thorndike bond theory, stimulus response theory, trial and error theory of learning भी इस थ्योरी को जो है वो कहा जाता है। Throndike theory के करैक्टरिस्टिक्स हैं। तो जो आपकी Throndike theory की जो ल-, जो आई थ्योरी थी लर्निंग की, तो इसका जो बेस था आपका वो रिलेशन था किसके बीच में, स्टिमुलस एंड रिस्पॉन्स के बीच में, है ना। मैंने शुरू में ही बताया कि स्टिमुलस, अ, क्या है, जैसे उद्दीपक इसको हिंदी में कहा जाता है, किसी पर्सन को जब तक कोई स्टिमुलस नहीं मिलेगा तब तक वो जो है वो रिस्पॉन्ड नहीं करेगा उसके अगेंस्ट, और अगर वो रिस्पॉन्स नहीं करेगा तो जो लर्निंग है वो नहीं आएगी। तो इस थ्योरी का जो बेस है आपका वो क्या है, स्टिमुलस और रिस्पॉन्स के बीच में रिलेशनशिप, ठीक है। The process of learning is based on cognitive, conative and affective factors. तो जो प्रोसेस लर्निंग की चलेगी आपकी, उसका बेस क्या होगा उस किसी पर्सन का, वो होगा उसके cognitive, conative and affective factors जो है वो उसके क्या होंगे, बेस होंगे, ठीक है। इसके साथ ही इस थ्योरी में ये भी बताया गया है कि अगर हम फर्स्ट स्टार्टिंग में ही हम लोग जो है वो आपके लर्निंग का बैलेंस जो है वो एक खो देते हैं तो फ्यूचर में जो है हमें क्या एक्सपीरियंस करना पड़ेगा, अ, टेंशन इत्यादि को जो हमें एक्सपीरियंस जो है वो करना पड़ेगा, ठीक है। इसके साथ ही थॉर्नडाइक की ये ट्रायल एंड एरर थ्योरी हमें ये भी बताती है कि जैसे जैसे हमारे ट्रायल्स बढ़ते जाते हैं हमारी एक्टिविटीज़ जो है वो रिड्यूस हो जाती है। कैसे? फॉर एग्जाम्पल, अगर स्टार्टिंग में मैं किसी काम को थर्टी मिनट में कंप्लीट कर रही हूँ और मैं उसी काम को बार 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 कंप्लीट मतलब ट्रायल कर रही हूँ, कर रही हूँ, प्रैक्टिस कर रही हूँ, तो हो-, आने वाले फ्यूचर में मैं उस काम को ट्वेंटी मिनट्स या फिर फिफ्टी मिनट्स में भी कंप्लीट करना स्टार्ट कर दूंगी, ठीक है। तो इसलिए मेरी एक्टिविटीज़ टाइम जो है वो आपका क्या हो गया, रिड्यूस हो गया। इसके साथ ही जो आपके थॉर्नडाइक थे इन्होंने जो है वो आपके लॉज दिए थे लर्निंग के, और जो मेनली आपके प्राइमरी लॉज और सेकेंडरी लॉज दिए थे। तो जो आपकी फोकस रहेगा वो प्राइमरी लॉ पे रहेगा, क्योंकि क्वेश्चन जो आपका प्राइमरी लॉ से पूछा जाता है, लेकिन मैं आपको सेकेंडरी लॉज भी बता दूंगी, वो आप नोट डाउन कर सकते हैं, बट डिस्कस हम लोग जो है वो आपके प्राइमरी लॉज को करेंगे। इसके साथ ही जो आपके, अ, थॉर्नडाइक थे वो ये कहते थे कि जो आपकी स्टिमुलस होती है वो कुछ भी हो सकता है। जैसे फॉर एग्जांपल आपकी जो नीड है, आपकी जो प्रॉब्लम है, आपकी जो आ, मतलब गोल है, पर्पस है, वो आपका क्या कर सकता है, एज अ स्टिमुलस का काम करता है, ठीक है। क्योंकि अगर जैसे हमारा कोई नीड है वो हमें स्टिमुलेट कर रहा है, तभी हम लोग जो है वो उस नीड के अकॉर्डिंगली हम खुद को क्या कर रहे हैं, रिस्पॉन्ड कर रहे हैं, और उसी से हमारी जो है वो लर्निंग की प्रोसेस जो है वो स्टार्ट होती है। आगे हम थॉर्नडाइक का जो एक एक्सपेरिमेंट किया था उन्होंने, उसको हम डिस्कस करते हैं। तो इसमें इन्होंने क्या किया था, एक केज लिया था और केज के अंदर इन्होंने एक स्ट्रिंग लगाई थी और स्ट्रिंग के नीचे इन्होंने एक लीवर रखा था। तो लीवर मतलब जो ये था उसको एक डोर के साथ अटैच किया था। जैसे ही लीवर को प्रेस होता था तो डोर जो है वो उस केज का ओपन हो जाता था, ठीक है। तो इस तरीके से इन्होंने किया था। फिर उसके बाद उन्होंने क्या किया, एक वैसे एक्सपेरिमेंट की बात करें तो थॉर्नडाइक ने बहुत से एनिमल पे जो अब आपके एक्सपेरिमेंट किया था, लेकिन इनका जो ये फेमस एक्सपेरिमेंट है वो कैट पे है, जिसको जो है वो आपके मतलब फेमस कहा गया है, वो आपका कैट पे है। तो उन्होंने एक भूखी बिल्ली को लिया, ठीक है, और उसको उस केज के अंदर बंद कर दिया। और केज के बाहर इन्होंने क्या रखा, फूड में मा मतलब मछली का मांस का टुकड़ा जो है वो फूड के लिए केज के बाहर रख दिया। तो बिल्ली क्या थी, भूखी थी। देन वो उस जो आपका फूड उसने बाहर रखा था उसको बिल्ली देख सकती थी, मतलब सूंघ सकती थी, लेकिन खा नहीं सकती थी, ठीक है। तो बिल्ली भूखी थी, भूख के मारे वो जो इधर उधर जो है वो आपकी केज के अंदर भाग रही थी। तो जैसे जैसे वो केज के अंदर भाग रही थी, उछल कूद कर रही थी, तो मतलब गलती से उसने जो है वो आपके लीवर को प्रेस कर दिया। जैसे उसने लीवर को प्रेस किया तो डोर जो है वो ओपन हो गया, बिल्ली बाहर आई, उसने जो है वो उस मांस के टुकड़े को खाया, अब मतलब मांस के टुकड़े को जो वो खा लिया। तो फर्स्ट ये हुआ। देन उसके बाद जो आपके थॉर्नडाइक थे उसने क्या किया, बार बार बिल्ली को जो है वो केज के अंदर डाला, ठीक है। तो उसने देखा कि फर्स्टली जो आप वो काम मतलब फर्स्टली जो लीवर को प्रेस कर रही है वो उसमें थोड़ा सा वो समय लगा रही है, मतलब थोड़े समय के बाद जो है वो उस लीवर को प्रेस कर रही है। लेकिन एट द एंड उसने क्या कंक्लूड किया, देखा कि बिल्ली जो है अब कुछ समय में ही मतलब कुछ सेकेंड में ही उस लीवर को प्रेस करके बाहर आ रही है और उस फूड को जो है वो खा रही है, ठीक है। तो इसमें इसका स्टिमुलस क्या था, बिल्ली को स्टिमुलेट क्या कर रही थी, एक तो उसको भूख थी, ठीक है, उसके बाहर जो स्टिमुलस का काम कर रहा था वो क्या था, जो फूड आपके थॉर्नडाइक ने बाहर रखा हुआ था वो क्या कर रहा था, एज अ स्टिमुलस का काम जो है बिल्ली के लिए कर रहा था, ठीक है। और जो आपका रिस्पॉन्ड था वो बिल्ली का था, जो कि जिसने कि आपने अकॉर्डिंगली बार बार ट्राई किया, मतलब ट्रायल किया उसने बार बार, और उसने लीवर को जो है वो प्रेस करना सीखा, ठीक है, वो अपना रिस्पॉन्ड दे रही थी उसके लिए, ठीक है। तो ये था उनका आ, मतलब trial and error का एक्सपेरिमेंट जो उन्होंने जो है वो आपके बिल्ली पे जो है वो किया था। इसके बाद आपके लॉज ऑफ लर्निंग है, तो primary laws of learning, first law है आपका लॉ ऑफ रेडीनेस। तो फर्स्ट लॉ है according to the मतलब जो इसके लॉ को जो है वो आपके लॉ ऑफ रेडीनेस या फिर लॉ ऑफ एक्शन टेंडेंसी भी कहा जाता है। तो इसके अकॉर्डिंगली ये लॉ क्या कहता है कि जब तक जो है हम किसी काम को करने के लिए प्रिपेयर नहीं होते तब तक हमारी लर्निंग जो है वो नहीं आती है। ये कहता है आपका लॉ ऑफ रेडीनेस। मतलब जब तक हम किसी काम को करने के लिए एक्शंस नहीं करते हैं तब तक वो हम काम नहीं कर सकते हैं ना। नीचे मैंने एक एग्जाम्पल भी दिया हुआ है कि एक टाइपिस्ट है जिसे कि टाइपिंग सीखनी है, मतलब खुद को टाइपिंग सीखनी है, लेकिन जब तक वो खुद को टाइपिंग सीखने के लिए प्रिपेयर नहीं करेगा और उस काम को स्टार्ट नहीं करेगा तब तक वो टाइपिंग नहीं कर सकता है ना। सेम थिंग हमारे साथ है, मतलब कि जैसे हम तक आ, हमें पढ़ाई करनी है, फॉर एग्जांपल हमें मतलब एग्जाम के लिए पढ़ाई करनी है, पर जब तक हम खुद खुद मन से पढ़ाई करने के लिए तैयार नहीं है तब तक हम जो है वो खुद से पढ़ाई नहीं कर सकते, मतलब और ना ही हमें हमसे होती है। ये होता है आपका लॉ ऑफ रेडीनेस, जो ये बताता है कि जब तक हम लोग खुद को रेडी नहीं करते हैं तब तक जो है वो हमारी क्या है, लर्निंग नहीं आती है। तो लर्निंग के लिए जो आपके किसका होना ज़रूरी है, रेडीनेस का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। सेकेंड लॉ है लॉ ऑफ एक्सरसाइज, ठीक है। लॉ ऑफ एक्सरसाइज, तो the second law of learning is law of exercise, which means the drill और practice help in increasing efficiency and durability of learning. And according to Thorndike S R bond theory, the connection are strengthen with trial और practice and connections are weaken when trial और प्रैक्टिस इज डिसकंटिन्यू। तो सेकेंड लॉ क्या कहता है कि जब तक हम किसी काम को जो है बार बार प्रैक्टिस नहीं करते हैं, ठीक है, प्रैक्टिस नहीं करते हैं, तो क्या हो जाती है, वो हमारी लर्निंग जो है, लर्निंग को इफेक्ट करता है, हमारी लर्निंग जो है वो कंप्लीट नहीं हो पाती है, ठीक है। तो एस आर बॉन्ड थ्योरी जो आपकी स्टिमुलस रिस्पॉन्स थ्योरी है, तो इसमें इन्होंने क्या बताया था कि जैसे हमारी जो ट्रायल, मतलब जो हमारे प्रैक्टिस है और ट्रायल है, उसको अगर हम बंद कर देते हैं तो हमारी जो लर्निंग है वो वीक हो जाती है, और अगर हम ट्रायल मतलब डिसकंटिन्यू जो है वो आपके प्रैक्टिस जो है वो डिसकंटिन्यू हो जाती है, मतलब हमारी जो लर्निंग है वो डिसकंटिन्यूस हो जाती है। फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल की बात करें तो फॉर एग्जाम्पल के लिए बात करें तो अगर हमारी जो जैसे आपने देखा होगा कि अगर हम पढ़ते रहते हैं, मतलब अगर हमें लर्निंग करते रहते हैं, कोई चीज़ पढ़ते रहते हैं, तो वो हमें ज़्यादा समय तक के लिए याद रहता है। लेकिन अगर हम किसी लर्निंग को वहीं पे छोड़ देते हैं तो वो काम हम फ्यूचर में भूल जाते हैं ना, कुछ टाइम के लिए वो काम जो हम भूल जाते हैं। इसी लॉ ऑफ एक्सरसाइज जो हमारी लर्निंग के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो आपकी बिल्ली थी, ठीक है, बिल्ली पे भी जो हमारे इन्होंने एक्सपेरिमेंट किया था, तो बिल्ली ने बार बार उस चीज़ को ट्रायल और मतलब बार बार उस चीज़ को प्रैक्टिस किया था, तभी उसने देखा कि उसका जो लीवर का टाइम है, मतलब जो उसको लीवर प्रेस करने का टाइम है, एट द एंड जो है वो बहुत कम हो गया है स्टार्टिंग की जगह, ठीक है। तो वही चीज़ हमारे साथ भी होती है कि अगर हम किसी काम को जो है वो करते रहेंगे तभी हम उस चीज़ में मास्टरी गेन कर सकते हैं, अदरवाइज अगर हम किसी काम को, किसी लर्निंग को छोड़ देते हैं तो वो जो है वो हमारी वहीं पे स्टॉप हो जाती है। ये कहता है आपका लॉ ऑफ एक्सरसाइज कि हमें बार बार जो है उस काम को क्या करना है, प्रैक्टिस करना, तभी हमारी लर्निंग जो है वो एक परमानेंट हो सकती है।
सेकेंड है law of effect. According to Thorndike, any which any act which is given a situation produce satisfactions become association that uh, situation. Similarly, any act which given a situation produce uh, dissatisfactions become disassociated with that situations. तो इन्होंने क्या कहा, law of effectiveness. Law of effectiveness क्या कहता है कि कोई ऐसी सिचुएशन जो हमें क्या दे रही है, सेटिस्फेक्शंस दे रही है, ठीक है, कोई एक्ट हम ऐसा कर रहे हैं जो हमें सेटिस्फेक्शन प्रोवाइड कर रही है, तो हम उस उस काम को, उस एक्ट को करना पसंद करते हैं, ठीक है। और एक ऐसी सिचुएशन जो हमें जो है डिससेटिस्फेक्शन दे रही है, मतलब हमें जो है वो अच्छा नहीं लग रहा है उस काम को करने के लिए, तो हम जो है वो उस काम से या फिर उस लर्निंग से क्या हो जाते हैं, डिसएसोसिएट हो जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल के लिए कि जैसे अगर कोई स्टूडेंट है, ठीक है, एक स्टूडेंट है, तो उसे जो है वो साइंस स्ट्रीम पसंद नहीं है, उसे आर्ट्स स्ट्रीम पसंद है और हम उसे साइंस स्ट्रीम में ऑप्ट मतलब डाल देते हैं, ठीक है, तो फर्स्टली एक उसकी सेटिस्फेक्शन नहीं होगी, ठीक है, तो वो उस काम से जो है वो जुड़ेगा नहीं, उस लर्निंग से वो जुड़ेगा नहीं। उसका क्या है, उसे सेटिस्फेक्शन किस काम को करने में आ रही है, उस आर्ट सब्जेक्ट को पढ़ने में आ रही है। तो सेम चीज़ है, मतलब कई बार हमारे साथ भी ऐसा होता है, कुछ काम को करने में हमें क्या है, सेटिस्फेक्शन मिलती है, हमें मज़ा आता है, तो वो काम हम लोग करना पसंद करते हैं। और जिस काम को करने में हमें सेटिस्फेक्शन या फिर मतलब सेटिस्फेक्शन नहीं मिलती है या फिर अच्छा नहीं लगता, वो काम हम नहीं करते हैं। तो सेम चीज़ है, लॉ ऑफ इफेक्टिवनेस यही बोलता है कि जिस लर्निंग में हमें मज़ा आता है हम वही लर्निंग करते हैं, जिस लर्निंग में हमें करने में मज़ा नहीं आता है हम उस लर्निंग को जो है वो छोड़ देते हैं, ठीक है। इसके साथ ही हमारे सेकेंडरी लॉ है। सेकेंडरी लॉ जो है वो आपके लॉ ऑफ प्राइमेसी आप नोट डाउन कर सकते हैं, law of primacy, law of recency, law of intensity, law of multiple response, law of set attitude, law of response, response by analogy, law of associative shifting और लॉ ऑफ पार्शियल एक्टिविटीज। ये आपके जो है वो आपके लॉ हैं, सेकेंडरीज लॉज हैं लर्निंग के, ठीक है। तो इसमें से भी क्वेश्चन जो अब आपका पूछा जाएगा। बाकी आप लोगों को अगर नोट्स चाहिए होंगे तो प्लीज़ मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा। बोथ हिंदी एंड इंग्लिश आपको नोट्स जो है वो कंप्लीट मिल जाएंगे, both secondary, primary and secondary laws के आपको नोट्स मिल जाएंगे। इसके साथ ही रीज़न फॉर क्रिटिसिज्म, क्रिटिसिज्म किया गया थॉर्नडाइक की इस थ्योरी का, क्यों? क्योंकि जो आपकी थॉर्नडाइक थे इन्होंने बहुत ज़्यादा एम्फोसिस किया किसमें, रैंडम एक्टिविटीज़ पे। इन्होंने क्या कहा, बार बार हम ट्रायल करें, बार बार हम ट्रायल करें, बार बार हम प्रैक्टिस करें तो हमारी लर्निंग जो वो परमानेंट होगी। तो ये क्या था, एक तरीके से वेस्टेज ऑफ टाइम था, ठीक है। क्रिटिसिज्म का एक कारण था बार बार प्रैक्टिसिज्म, प्रैक्टिस, ठीक है, ये भी एक रीजन था। This theory neglect the mental process of learning, ठीक है।
फर्स्टली इन्होंने मेंटल प्रोसेस को जो है वो नेग्लेक्ट किया। इन्होंने क्या कहा कि हमें लर्निंग तुम्हारी तभी परमानेंट होगी जब हम बार बार उस काम को करेंगे, इन्होंने Throndike ने कहा। लेकिन इन्होंने मेंटल प्रोसेस नहीं देखा, मतलब मेंटल लेवल नहीं देखा किसी पर्सन का। मैं पहले बता चुकी हूँ कि बिहेवियरिस्ट थे तो उन्होंने जीन्स को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी ही नहीं थी। क्योंकि कोई पर्सन ऐसे होते हैं जिनको जो काम है वो बहुत जल्दी सीख जाते हैं, मतलब किसी काम को बहुत जल्दी लर्न कर लेते हैं, लेकिन किस कई पर्सन को उस काम को करने में जो है वो आपके क्या लगता है, टाइम, समय लगता है। तो इन्होंने क्या कहा, बार बार प्रैक्टिस करो। तो हो सकता है कि कुछ पर्सन जो है वो बहुत कम समय में उस काम को लर्न कर ले, तो उन्होंने किसी पर्सन के मतलब जो जीन्स थे उनको एक तरीके से नेग्लेक्ट किया, तो मेंटल प्रोसेस को उस पर्सन के मतलब नेग्लेक्ट किया, ये रीज़न था। It emphasizes on learning with making trial again and again, वही चीज़ है, इन्होंने बार बार जो है वो लर्निंग को क्या बोला कि बार बार ट्रायल करो, मतलब एक तरीके से वो रटवाने की बात इन्होंने की थी कि बार बार ट्रायल करो, बार बार ट्रायल करो तो आपकी लर्निंग आएगी, ठीक है। तो वो एक तरीके से रट्टा लगाने की बात जो है वो इन्होंने की थी। It over emphasizes on practice, वही चीज़ है, इन्होंने बार बार जो है वो आपके किस पे प्रैक्टिस पे जो है वो आपके एम्फेसाइज किया। It is not emphasizes to importance of insight, ठीक है। तो इन्होंने जो आपकी इंसाइट की इंपॉर्टेंस थी उसको इम्पोर्टेंस नहीं दी, मतलब जो आपकी बिल्ली थी वो जैसे बिल्ली ने एकदम से जो है वो लीवर पैर प्रेस किया था, ठीक है, तो वो इंसाइट भी हो सकता था, मतलब एक तरीके से इंसाइट लर्निंग भी हो सकती थी। तो उन्होंने इंसाइट लर्निंग को जो है वो पूरी तरह से निग्लेक्ट किया, उस चीज़ को जो है वो आपके Throndike ने पूरी तरह से जो है वो निग्लेक्ट किया। तो नेक्स्ट वीडियो जो आपकी नेक्स्ट थ्योरी जो हम डिस्कस करेंगे वो आपकी इनसाइट गेस्टाल्ट थ्योरी जो है वो उसको डिस्कस करेंगे, क्योंकि वो भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है hptet के लिए। क्वेश्चंस उसमें से भी जो है वो आता है। सो प्लीज़ मेरी वीडियोज़ को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। इसके अलावा अगर किसी भी प्रकार की हेल्प चाहिए होगी सो प्लीज़ मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मैं जो है वो आपको उस हेल्प को प्रोवाइड करने की पूरी कोशिश करूँगी। So thank you for watching my video and thank you for watching my channel.